इस वीडियो में आपका स्वागत है दोस्तों small saving scheme का जो interest rate होता है उसमें इस बार भी कोई भी बदलाव नहीं किया गया है notification आपको screen पर दिखाई दे रहे 31st March 2022 का notification है interest rate same रखा गया है पिछले quarter का अब पिछले quarter नहीं यह लगबग सालों से same है अब जो current interest rate है उसके बारे में जल्दी से आपको बता देता हूँ 1 April 2022 से लेकर 30 June 2022 के बीच में क्या interest rate applicable होगा जल्दी से आप जान लीजिए Post office saving scheme पर आपको 4% का interest मिलेगा Time deposit जिसको fixed deposit भी कहते हैं अगर 1-3 साल तक के period का time deposit करते हैं तो interest rate 5.5% होगा लेकिन अगर 5 साल का time deposit मतब fixed deposit करते हैं तो interest rate 6.7% होगा 5 साल का ID account open करते हैं तो interest rate होगा 5.8% 5 साल का senior citizen saving scheme account open करते हैं तो interest rate होगा 7.4% 5 साल का monthly income account open करते हैं तो interest rate होगा 6.6% यहाँ पर आपको लंसम amount invest करना होता और हर महीने आपको पैसे मिलते हैं 5 साल का national saving certificate जिसको NSCB कहते हैं यहाँ पर interest rate है 6.8% Public provident fund PPF जो की बहुत ज़्यादा famous saving scheme है यहाँ पर interest rate है 7.1% सुकर्निया समर्दी scheme में interest rate है 7.6% किसान विकास पत्र जिसको KVP scheme भी कहा जाता है जहाँ पर पैसे double होते हैं तो यहाँ पर interest rate है 6.9% 124 महीने लग जाते हैं आपके पैसे को double होने में तो यह government के small saving scheme है जहाँ पर middle class के बहुत सारी लोग पैसा invest करते हैं decent interest भी मिल जाता है security ही मिलता है safety भी मिलता है सारे saving scheme के detailed video आलेडी हमने बनाया हुआ है e-learning money के channel पर आप देख सकते हैं चैनल का link आपको नीचे description में मिल जाएगा आप subscribe भी कर लीजेगा इस वीडियो में बस इतना मिलते हैं आप सकते हैं वीडियो में तब तक आप फंसते रहें मुस्कुराते रहें धन्यवाद